शादी.com पे आए डालोड नाओ शादी.com पे आए डालोड नाओ शादी.com पे आए डालोड नाओ वो महबत की चाशनी और चाहत का पैमाना बस तेरी आरजू हो और उल्फत का अफसाना वो बातों में जादू, वो मन का जीत जाना कभी आपको हसाए, कभी खुद का गुद गुदाना दोस्तो आदाब, मैं तारीक उस्मानी लेकर हाजिर हूँ आपका प्यारा और खास प्रोगरम, कवी हाजिर है डीडी उर्दू लेकर आए हैं आपके लिए एक ऐसा प्रोग्राम जो आपको हसाएगा गुद गुद आएगा और कभी कभी संजीदा कर जाएगा एक ऐसा प्रोग्राम जो हिंदुस्तान की मुश्तरका तहजीब और अदबी शौर का गहवारा है तो किस बात की ताखीर है जी हाँ कवी हाजिर है दोस्तो जबानों के तालुक से हमेशा बाते होती रहती है हिंदी भी हमारी है अर्दू भी हमारी है यह हमेशा कहा जाता है लेकिन कुछ शायर ऐसे मकबूल हुए जिन्होंने हिंदी और अर्दू के बीच की एक जबान इस्तमाल की जिसे हम हिंदुस्तानी जबान कहते हैं हमारे बीच एक बहुत महतरम शक्सियत हैं जिने हम रवी यादव के नाम से जानते हैं कि हम ही नहीं फिल्मी दुनिया रवी यादव के नाम से जानती है प्रोडियूसर हैं एक्टर हैं और आज बहुत ये शायर हमारे बीच मौजूद है तो इस्तक्बाल करते हैं जनाब रवी यादव सहाब का आईए नमस्कार और डीडी उर्दू और कवी हाजिर है कि पूरी टीम का बहुत बहुत धन्यवाद कि इतने खुबसूरत प्रोग्राम में मैं आज यहां हूँ दुरदर्शन अपनी जड़ों के लिए जाना जाता है और उन्हीं जड़ों से संबंदित एक आजाद नजम आपके सामने रखता हूँ एक ऐसे रिष्टे पर जो कहीं न कहीं इस भागदोड के जीवन में पीछे चूटता जा रहा है इसका जो शीर्शक है वो है मेरे चाचा रिष्टा यूं तो चाचा का भी दुनिया में मशुहूर बहुत है लेकिन फिर भी कवियों से कविताओं से ये रिष्टा दूर बहुत है कहां लिखा जाता है चाचा पर बामुश्किल कुछ पढ़ने को मिलता है सच भी है सच भी है जब लिखने वाले के पास अपने स्वयम के पिता हों तो किसी दूसरे के पिता पर कलम चले भी तो क्यों? दूसरे के पिता वो दूसरे के पिता जो किसी और के पिता होने से पहले बने थे हमारे चाचा चाचा जो एक पीड़ी के होकर भी जीते हैं दो-दो पीड़िया जब खड़े होते हैं अपनी पीड़ी के संग तो परिवार का संबल नजर आते हैं बनते हैं बाजू हमारे पिता की और अचानक से गंबीर, विराट, बड़े और जम्मेदार नज़र आते हैं और जब खड़े होते हैं अगली पीड़ी के साथ तो हम बच्चों को वो बिलकुल बच्चे नज़र आते हैं करते हैं खूब मस्तियां और खूब धमाल में चाहते हैं वो तमाम बाते हैं जो माता पिता से कहने में छूटते हैं पसीने हमारे और वो तमाम बाते हैं जो माता पिता उगलवाना चाहते हैं हम से या मनवाना चाहते हैं हमसे उन बातों के बीच चाचा एक सेतू का कारिय करते है और कई दफ़ा तो चाचा को बली का बकरा बनाया जाता है और अपनी खाहिशों का लबादा चाचा को उड़ाया जाता है मगर आहिस्ता आहिस्ता वक्त आंगन में एक दीवार रख देता है और देखते देखते चाचा दीवार के पार हो जाते हैं जो कल तक सिर्फ हमारे थे जो कल तक सिर्फ हमारे थे वो दूसरा परिवार है प्यार उनका मरता नहीं हमारे लिए मगर हाँ प्यार की दिशा बदल जाती है और कही दफ़ा तो जादाद बटवारे की आग इस प्यारे से रिष्टे को निगल जाए तो चाचा के खिस्से कहानिया भूले नहीं जाने चाहिए ये बहुत जरूरी है कि चाचा की महबबतों के कर्ज भी पूरी शिद्दत से उतारे जाने चाहिए इसी लिए मैं जब अपने पिता को याद करके उनको शीष छुकाता हूं उसी समय मैं चाचा जी को भी शद्धा पुस्प चढ़ाता हूं अपने चाचा जी को भी शद्धा पुस्प चढ़ाता हूं बहुत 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 शुक्रिया और ये कभी न कभी सभी पर समय आना होता है और भारत की संस्कृती में है कि हम अपने बुज़र्गों का सम्मान करें एक गीत अपने बड़ों के लिए मैंने रखा और आज की प्रसती का आखरी गीत सिर्फ मुखडा और उसका एक अंतरा रखता हूं प्रेम गीत है कि प्यार का मतलब सिर्फ पाना नहीं है प्रेम सिर्फ हासिल नहीं करता प्रेम सिर्फ जो है ग्रेंड नहीं करता समर्पन भी करता है देता भी है उस पर एक मुखडा और एक गीत तेरे मन के माफिक चुपी या लफजों में ढल जाना तेरी ना और मेरी हां में अगर कभी जो ठन जाए जुकने और जुकाने जैसी माना हालत बन जाए तेरी ना के आगे हस कर अपनी हां को सिम्टाना सीख रहा हूं कुछ ऐसे में इश्क मेरा ये जतलाना तेरे मन के माफिक चुपी या लफजों में ढल जाना बहुत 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 शुक्रिया दूर दर्शन का और पूरी टीम का बहुत बहुत आवा और मैं नहीं चाहता ह हूं का आपके बीच हाईल हो जाओंगा बहुत खुबसूरत माहौल है बहुत अच्छी शायरी हम लोग सुन रहे हैं इसी शाइरी के बीच, इसी माहोल के बीच हम बुलाते हैं वंदना कुमर साहिबा को बहुत महतरम नाम है। इस्तेग्बाल करते हैं वंदना कुमर साहिबा का। आईए। कभी हाजिन है, कभी हाजिन है एक गीत दे रही हूं, अपने देश के नाम, कि हमने बहुत कुछ सेहन किया, लेकिन अब सेहन करने का वक्त गया, तो कहती हूं, सीने में ज्वाला धद की है, और आँख में है पानी, अब न सहेंगे, अब न सहेंगे, हम तेरी ये मन मानी, सीने में ज्वाला धद की है, और आँख में है पानी, अब न सहेंगे, अब न सहेंगे, हम तेरी ये मन मानी, सीने में ज्वाला धद की है, तूने खंजर ही घौपे हैं, पीठों पर ही वार किया, तूने खंजर ही घौपे हैं, पीठों पर हीवार किया, तुने हर दम दिया है धोका, हमने तुझ से प्यार किया, है इतिहास गवाह कि तुने, है इतिहास गवाह कि तुने, हर दम तलवारें तानी, अब न सहेंगे, अब न सहेंगे, हम तेरी ये मन मानी, सीने में ज्वाला धद की है, और आख में है पानी, और हमारा देश आहिंसा का देश है, तुने सोचा हम चुप हैं, तो हम डर करके बैठे हैं, नफरत की आधी आए तो हम उसके संग बहते हैं, मिट जाएगा तू जग से, मिट जाएगा तू जग से, ये बात नहीं तूने जानी, अब न सहेंगे, अब न सहेंगे, हम तेरी ये मन मानी, सीने में ज्वाला धद की है, और आख में है पानी, अब न सहेंगे, अब न सहेंगे, हम तेरी ये मन मानी, सीने में ज्वाला धद की है, और गीत का आखरी बंद दे रही हूँ, हिंदू मुसलिम सिक इसाई, यहां प्रेम से रहते हैं, हमारा देश अनेकता में एकता का देश है तो कहती हूँ, हिंदू मुसलिम सिख इसाई यहां प्रेम से रहते हैं चाहे जो भी हों सारे ही मिलकर अब यह कहते हैं चाहे जाती धर्म अलग हो, पर हम है हिंदोस्तानी, अब न सहेंगे, अब न सहेंगे, हम तेरी ये मन मानी, सीने में ज्वाला धद की है, और आख में है पानी, अब न सहेंगे, अब न सहेंगे, हम तेरी ये मन मानी, अब न सहेंगे अब न सहेंगे हम तेरी ये मन मानी बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का और कभी हाजिर है की टीम का बहुत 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 शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया वंदना कुमर साहिब आपको गजले और नजमे सुना रही थी दोस्तों आईए आगे बढ़ते हैं एक रेन बसेरा है शायरी का नफरत के जंगल में जिसकी बुनियाद में शायरी जहानत और उर्दू का घोल पड़ा हुआ है ऐसे शायर का नाम है जनाब बुनियाद जहीन साथ उन से मुलतमी से उनके कलाम के लिए इस्तक्बाल करते हैं तश्रीफ लगाए डीडी उर्दू और कवी हाजिर है कि पूरी टीम और तमाम अराकिन का शुक्र उगजार हूँ मुबारक बात पिश करता हूँ कुछ गताद के साथ अपने शेरी सफर का आगाज करता हूँ मुलहाज़ा फरमाए कहता हूँ कि अभी मत बात करना रोशनी की अभी मत बात करना रोशनी की अंधेरे में उजाला सो रहा है अभी मत बात करना रोशनी की अंधेरे में उजाला सो रहा है जरूरत ही नहीं जो रो जफा की वफा की यार में सब हो रहा है वफाती यार में सब हो रहा है फजाओं में तो नफरत घोल दी है महबत को भी क्या मेला करोगे फजाओं में तो नफरत घोल दी है महबत को भी क्या मेला करोगे यकी नजदीकियों का हो रहा है तसली है कि अब दोका करेंगे फजाओं में तो नफरत भोल दी है महबत को भी क्या मेला करोगे यकी नजदीकियों का हो रहा है तसली है कि अब धोका करोगे देखिए के लगन की बात थी आखिर लगन के साथ गई लगन की बात थी आखिर लगन के साथ गई गुलों को छोड़ के खुश्बू पवन के साथ गई लगन की बात थी आखिर लगन के साथ गई गुलों को छोड़ के खुश्बू पवन के साथ गई भटकते रहना है तुमको अकेले जिस्म लिए तुम्हारी रूह तो मेरे बदन के साथ गई भतकते रहना है तुमकों अकेले जिस्म लिए तुम्हारी रूह तो मेरे बदन के साथ गई देखिए एक मतला और दो शेर जमीन पे हैं किदम खाव आसमान के हैं शकसा पर हैं मगर होसले उडान के हैं शेर कहताओं के फिसल न जाएं कहीं पाउं फिर बुलंदी से फिसलने जाएं कहीं पाओं फिर बुलंदी से जरा समल के चलो रास्ते डहलान के हैं और तेरी भवों की तनावट को जानता हूँ मैं ये तीर जितने हैं सारे तेरी कमान के हैं ये तीर जितने हैं सारे तेरी कमान के हैं एक मतला और दो शर्म लाहिज़ा फर्माएं कहता हूँ कि उसने मेरे वजूद को जेरो जबर किया उसने मेरे वजूद को जेरो जबर किया जब ही किया है वार तो एहसास पर किया रिष्टों में अब कहां है वो पहली सी ताजगी इनसां पे खाईशात ने कैसा असर किया आये थे बिन लिबास जमाने में हम जहीन आये थे बिन लिबास जमाने में हम जहीन बस एक कफन के वास्ते इतना सफर किया आये थे बिन लिवास जमाने में हम जहीन बस एक कफन के वास से इतना सफर किया एक घजल पेश करता हूँ मतला पेश करता हूँ हाजिर करता हूँ मुलाइज़ा फरमाए कहता हूँ कि जैसा तू है खुद को वैसा कर लें क्या जैसा तू है खुद को वैसा कर लें क्या पाकिजाद दिल को भी गंदा कर लें क्या जैसा तु है खुद को वैसा कर लें क्या पाकिजाद दिल को भी गंदा कर लें क्या शेर मुलाइजा फरमाए कहता हूं कि तेरे साथ रहे तुझको बरदाश्ट करें तेरे साथ रहें तुझको बरदाश्ट करें समझोते पे फिर समझोता कर लें क्या समझोते पे फिर समझोता कर लें क्या और शेर देखिए बरसों बाद मिले और महले मन के साथ तुमसे फिर मिलने का बादा कर लें क्या तुमसे फिर मिलने का वादा कर लें क्या और इस वज्जल का आघरी शेट बहुत नाजूग, बहुत नफीस, मसमून देखी आप कि हलकी सी मुझान जो तेरे लब पे है इस साउगात को आधा आधा कर लें क्या? बहुत बहुत शुक्ते बहत बहुत शब्ल रूदा कर लिया क्या जमाने भर से वादा कर लिया क्या अधर कर ली उप फूद अपने को आधा कर लिया क्या आईए दोस्तों आगे वड़ते हैं साकीमरोवी के इन शेरों के साथ मैं जनाब साकी अमरोवी की ही सरजमीन से एक उस्ताश शायर बहुत महतरम बहुत मुखलिस जनाब शैदा अमरोवी साहब को दर्खास कर रहा हूं कि वहाँ और अपने कलाम से नावाज है साथ बरस शायरी को देने वाले शायरी के गुलशन को सीचने वाले इस्तक्बाल कीजिए जनाब शैदा अमरोवी साहब का आईए मुहतरम हज़राद सबसे पहले तो मैं दूर दर्शन का शुक्रियादा करना चाहता हूँ कि कभी हाजिर जैसी मैं फिल्म में मुझे हाजिर होने का मौका दिया अरस किया है मुलाज़ा कीजे कि तल्खी जबागी से आजार हो गई पर्दे में दोस्ती के वो ढढ़ाएगे सितम पर्दे में दोस्ती के वो ढ़ाए गए सितम मरना महाल जिन्दगी दुश्वार हो गई के नोके कलम ने जल्म का सरकर दिया कलम कागस पे जब चली तो ये तलवार हो गई कागस पे जब चली तो ये तलवार हो गई अपने शहर में प्यार की कद्रें बदल गईी अपने शहर में प्यार की कद्रें बदल गईी इनसानियत को देखिये बीमार हो गईी और एक गजल पेश कर रहा हूँ मेरे नगर में आज ये कैसी हवा चली महलों के खिर्कियों के भी शीशे पिगल गए और किरने भी थी बला की तमाज़त लिए हुए कच्छे मकान धूप की गर्मी से जल गए और गजल का शेर है मलाज़ा कीजे वो गर्मी शबाब पसीने की जल कियां उनकी जबीन नाज पे तारे मचल गए हर बज में जिक्र फिक्र में रोशन है उनके नाम हर बज में जिक्र फिक्र में रोशन है उनके नाम शेयदा जो लोग प्यार के साचे में ढल गए एक खजल करें उनकी कुछ कर रहा हूं आज जिन्द रहने को जिन्दगी तरसती है दोर में गरानी के मौत कितनी ससती है दोर में गरानी के मौत कितनी ससती है जखम जखम उम्मी दे है लहू लहू अर्मा जखम जखम उम्मी दे है लहू लहू अर्मा मेरा शहर लगता है पत्थरों की बसती है कैसा इनकिलाब आया कल जो जान मेह फिल थे कैसा इनकिलाब आया कल जो जान मेह फिल थे आज उनके चेहरों से मुफलिसी बरसती है आज उनके चेहरों से मुफलिसी बरसती है क्या मिजज पाया है तूने गर्दिशे दोरां क्या मिजज पाया है तूने गर्दिशे दोरां जो खुलूस रखते हैं तूनी को डसती है जो खुलूस रखते हैं तूनी को डसती है ओ गजल का आखरी शेर पेश कर रहा हूं वो जफाएं करते हैं हम जफाएं सहते हैं वो तो उनकी आदत है ये हमारी हसती है वो तो उनकी आदत है ये हमारी हसती है और मक्तापेश है नशा जाम मीना में डूंडते हो तुम शैदा नशा जाम मीना में डूंडते हो तुम शैदा ये भरी जवानी तो आप एक मसती है आज जिन्दा रहने को जिन्दगी तरसती है बहुत शुक्रियाद बहुत बहुत शुक्रिया जनाब शैदाम रोवी साब दूआ है कि अल्ला इन बुजर्गों को ऐसे ही सलामत रखे इन लहजों को सलामत रखे इन सायों को सलामत रखे दोस्तों अब वक्त हो चला है आपसे इजाज़त लेने का दिल तो नहीं करता मैं हमेशा ही ये बात कहता रहता हूँ लेकिन ये है कि जन ने ये कहा था कि तुम अगर आईयो तो जाईयो मत और अगर जाईयो तो आईयो मत लेकिन मैं जो उन से इत्तफाक नहीं रखता हूँ इस मसाले में और इत्तफाक रखता हूँ حضرت امیر سے खुदा सुखन से वो कहते हैं कि अब तु चलते हैं बुद्कदे से मीर फिर मिलेंगे अगर खुदा लाया खुदा आप खुदा सुदा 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 गवी हाजू है, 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 गवी हाजू है झाल झाल